इकोंकार सतनाम करता पुर्ख निर्पो निर्वेर अकाल मुरत अजूनी से भंग गुर्परसाद हर हर जन के मालख जीना हर तन जन को आप प्रब दीना हर हर जन के उठ सताणी हर प्रताप जन अवर ना जानी ओत पोत जन हर रसराते सुन समाद नाम रसमाते आठ पहर जन हर हर जपै हर का पगत प्रगट नहीं छपै हर की पगत मुकत बहो करे नान को जन संग के ते तरे वाईगर जी का खालसा वाईगर जी की फते गुरु प्यारे दर्श को आप सब दे दिते उत्षा नाल दे सद्गुरान यांबक्ष शानाल सुखमनी साब जी लड़ी वार विचार चर रही है हाजसी दूजी अस्टपदी दे सत्वे पादी विचार करनी है इस सारी अस्टपदी भी सद्गुराने हुआई गुरु दे नाम नाल पगतां संतां उन्हों जो दातां परापत हों दियां उन्हों जीवन जो हर तरांदे सुख नाल फली पूत होंदा है उदे चितर पाशा पेश का रहे हैं बाणी विच केई विचार मुल मुल के आए हन इन्हों दा पाव यो जाबदा है के सद्गुरु यो चे सुचे विचार सानू देड करवा रहे हन सिमरन दा पाव हुंदा है के वाई गुरु नू याद रखना मुल मुल के याद करना असी रोज ओयो बाणियां नितने मुल मुल के पढ़दे हां रोज आसा दी वार दा किरतन मुल मुल के सुन दे हां ते बाणिवी परमेशर दे उचे सुचे गुणा दी विचार देंदी है जिसनू मुल मुल के पढ़दे जन्दा एदा पावे हो है के ए सारे नाम सिमरन दे उचे सुचे गुण साड़े अमन अंतर इच वास जान ते साड़ा जीवन एना गुणा दी छो नाल उच्चा सुच्चा बन जाए तो उना विचारानों ही पाश्या के वारी मुल मुल के दो रान दे हन तांके ओ सानू पर पक हो जान तो पाश्या परमाऊं दे हन हर हर जन के माल खजीना हर तन जन को आप प्रबदीना पिछे भी विचार हो इसी के पगता लेई सब तो वड़ातान सब तो वड़ी दौलत परमिश्रदा नाम है जो ओ अकाल पर रखवाई गुरुकोलों नाम सिम्दन करके पगती करके प्रबद कर दे हन एयो उना दा माल ते खजाना है ते इस खजाने नाल ओ के वल आपने जीवन वी छी फली पूत नहीं हुंदे सब जीवन तो बाद भी आपने अकुला दा भी उदार कर जान दे हन ते होर भी उना नाल उना दी याद नाल जुड़े होए जग्यासु भी पार उतर दे हन तो नाम सिम्रन दी बरकत जड़ी है ओ हमेशा ही काइम रेंदी है वाई गुड़ा नाम सिम्रन हर एक नू सुख दिन दा ते नामी वी अक्तितों हर एक नू लाब ही प्रापत हुंदा सो इस नाम दी इतनी वड़े आई इतनी बक्षिश है गुजरी मैला पंज्वा मिच पाश्या फुर्मांदे हन हर तन मेरी चिंत विसारी हर तन लाहा तो खाफ हर तन ते मैं नमनित पाई हाथ चर्यो हर तो काफ जीवन दियां सारीयं चिंता हाँ वाई गुड़े सिम्रन दौरा दूर हो जाँदियां जे संसारक ताने कठा करिये तजब तो बड़ी चिंता तो उस तानू संभालन दी हो जान दी है फिर उस तो बाद कितना मी तान कठा कर लिए जरूरी नहीं के सारे सुकुषनल प्रापत हो जान पर परमीशर दा नाम तान जड़ा है उदे नाल सारी चिंता मुक जान दी है ते जीवन दियां असली दाथ तान दी समझा जन दी है कि चीजां असी सचियां समझे रहन दे हैं सनू बड़ा तो खाते पलेखा लगदा है पर ए परमीशर दा नाम तान साटे सारे तो खित पलेखे दूर कर देंदा है हर एक चीज नो सही रूप इच वे खंदी सानू शक्ती दिन दा है नजर दिन दा है दिश्टी दिन दा है ते इदे नाल नव निद पाई पाई पाईशा केंदे मैं नौ निदा मी परापत कर लियां हर तरह दे खजाने नौ निदा ख़ान दे हन साहिब सिकुते एक फादे पाईशादा एक फुरमान है माई मैं तान पायो हर नाम मन मेरा दाउंते छोटी ओकर बैठो बिस्राम के मैं परमेशर दे नाम तान नौ परापत कर लिया जड़ा के मेरे लिए नौन दान दे बराबर है होन मेरा माने दरों दरों पटकंटों मुक गया चुट गया होन एक थांते टिक गया तो असल जो मन दी उची सुची अवस्था है जिस दी प्रापती किसे हो और साद नाल नहीं हो सकती ओ प्रमेशर दे नाम इच्छों प्रापत हुन दी जड़ी के सारियां ही खुशियां दादार है पाश्चा के दिन हाथ चरे वहाथ हर थोका थोक उन्दै बहुत सारियां वस्थवाँ सारियां ही वस्थवाँ तो मेरे हाथ सारियां ही वस्थवाँ आ गया सारियां ही दाता आ गया जे परमेशन नाल सुर्थ जोड़िये तकड़ी दात है जिड़ी वाई ग्रू अपने पगतानों नहीं दिन्दा सज़ ग्रू फ्रमाउंदेहन साचे साइबा क्या ना ही कारते रहे कारतां ते रहे सब किछ है जिस दें सो पावे वो सारी हैं यहीं दातां अपने सेव का नों दिन्दा है तो पाईशा फ्रमाउंदेहन खावो खर्चो तोटना वै हलत पलत कैसंगे लाद खजाना गुर्नान को दिया एमन हर रंग रंगे तो नाम दातां जो है उदे द्वारा जिवन दे सारे सो का सारे आँ खुशियंदान अननद जिग्यासन प्रापत हनदा है एते संसार विचवी ते अगले संसार विचवी लोक विचवी ते पलोक विचवी ए नाम तन हर वे ले नाल रंदा जीवातमा दे एक खजाना गुरु नानक पाइशानु अकाल परक्तों प्रापत मिल होया ते पगत संत जग्यासु गुरसिक नामी गुर्मुक उस सद्गुरा को लों एक खजाना प्रापत करके आपने जीवन नु माला माल कर दे हन हर हर जन के उट सतानी हर परताब जने अवर ना जानी फिर वाइगुरु दे नाम सिम्न द्वारा मन नो एक बहुत बड़ी शक्ती प्रापत हो जन्दी है ओट सतानी सतानी मैंने पावरफुल बड़ी शक्ती शाली अवस्था मन दी हो जन्दी है ते ऐसी अब अस्था ते पहुंच के फिर मनुक किसे हो नो कुछ समझा ही नहीं वड़े तों वड़े राजे महराजे भी संता पगता मापुरुखा नाल टकराए पखीर उन्हा को लों हार गए लशकराँ वाले फोजाँ वाले शस्तराँ वाले पगतां को लों हार गए गुर्बाणी विच्विस गल्दा जिकर आया पगत नाम देव जेजी वन विच्चों साखी आई है एक वारी पगत जी विचर रहे संद तो कहने ते हना हैदराबाद एक अटना कठी कि उस विर्द रहाकम मुहमद बिन तॉबला कुछ थे आया ओ इसलामी तरंधा परचार करदा सी ते बाकी हिंदू पगतां दवरोध करदा सी जित्ते कि ते बी इसलामी राजे सन हो हिंदू पगतां हिंदू संस्किती हिंदू तरंटों खتم करना चांदे तेसन तो पगत नाम देव जिनों उने पकड़ लिया एक उदी गाह मर गई सी कहन लगा तुम पगत हैं बड़ा राम दा तुम गाह मेरी जिंदी कर दे बाणी भी जिकर आया है सल्तान पूछे सुन वे नामा देखो राम तुम्हारे कामा मैं देखा तेरे राम विच कितनी शक्ती है जियो मेरी गाह जिंदी कर देगा ता मैं समझांगा तो इस करके उने की किता नामा सुल्तान बंदला देखो तेरा बाब बीठला वो बीठल पगवान दा नाम बीठल है मराठी बोली विच ते नाम देव बीठल दी पूजा करदा सी केंदा तेरा बाब बीठला मैं देख लेना कितनी टाक्त वाला तो साखी लमी है केंदे नाम देव नो अखिर जदो उने किया भी राबदा हुकम है सारा उदे पाने सब कुछ हो रहे है तो उनों हाथी अगे सुटे आ गया उसनों होर मारन दे यतन कीते गए इसे शबद जगे जाके आउंदा कराय गजिंद सुंद की ओट चोट नामा उद बुराय हर की ओट के आथी भी उसनों मारन दे कोशिश करदा है पर ओ बच गया उतों ही ए चमदकार वेक कोई उसनों मार ना सकया काजी मुला करे सलाम इन हिंदू मेरा मल्या मान के काजी मुला में उसनों सलाम करने लगे के हिंदू पागतने साड़ा साड़ी मान साड़ी वड़याई खتم कर दिती है तो केंड़ा पाव इस तरह राजे महाराजे वड़े वड़े हाकम भी पगतांदे सामने दिरुत्तर हो गए उन्हानों कोई गाल ना सुजी हार गए अखीर तो इस तरह नाल हर एक पगते जीओने जैसियां साखियां अउन्दियां हन तो जिड़ा कोई परमेशिर्द सिंरन करदा है पगती करदा है त्वाईग गरुदे नाम तो बिना होर के सिदा हो ओटास्रा नहीं मनदा बहुत वड़ी ताकत है परमेशिर्दे नाम दी बड़ी वड़ी शक्ति है ऊध पो जनह रसराते सुन समाद नाम रस्माते रंगे हुए हन ओध पोध दा पाव है पूरी तरह इन फुल मेयर उनना दा कोई जीवन दा अमल परमेशर दे नाम सिम्रन तो बिना नहीं है हिर्दे करके भी ओवाई गुर्दा सिम्रन कर दे हन उननने जीवन दा प्रकटावा वी परमेशर दे सिम्रन वाला हुंदा है उननने करम वी अमल वी विहार वी सिम्रन वाला हुंदा है जिसनों बानीच के है मन बच करम मन करके भी सिम्रन है प्रकटावा वी सिम्रन दा है ते करम वी सिम्रन दे हन अमल वी सिम्रन दा है सो इस्तरा नाल ओट पोट ओट सिर्टों लेके पैर तक वह ग्रुद नाम विच रंगे हुए वह ग्रुद नाम रस विच रंगे हुए ते उना दे अंदर हरुले एक समादी लगी रेंदिया सुन समाद बारों सारे कारज करते हम पर मन करके ओपर मिश्य दे नाम विच अर्वले जुड़े रेंदे हन हाथ पाउं कर काम सब चीत नरंजन नाल पगत कबीर जी ने पगत नाम देव ते तरलोचन दी आपसी डायलोग बाणी विच अपने एक शवत लिखी है पगत नाम देव जी नो पर मिश्य दा दर्शन हो गया तरलोचन जी नो नी सी होया तरलोचन नाम देव जी को लांदा सी नाम देव जी नाले वाई गुरुदा नाम सिमन कर दे सन नाले आपना कम भी कर दे सन तो एदेखके तलोचन ने सवाल कीता भी तु दुमेका मनाल नल करता पे्ए तु राबब दे नाम दापमान कर रहे है पगत नाम देव जी ने जाब लिटा नापमान नाइए पगत नाम मन करके हर वेले पर में शर्डे सिंबर ने जुड़े रहREE हम पर सरीर करके सारा संसार कार विहार कर दया हन। तो कभीर जी दे शबत दियां पंक्टियां हन। नामा कहे तलोचणा मुखतِ राम समाल हाथ पाऊंकर काम सब जीतने रचिनल نाल। कि अत्थां पेरा नाल संसार दे कामसी कर दयां। पर मन करके ऐसी सदा ही पर मिश दे सिम्रन मी जुड़े होई हाँ ते शब जड़ा सुन समार आया है शहाएद इसे गल्दा प्रक्टवा करता है कि मन करके हर विले पर मिश दे सिम्रन मी जुड़े रेना है ते सरी नाल संसार दे कारज करने हन ते ज़दो मन विच परमी शर्दा सिम्रन होएगा ता जरूरी है के संसार दे कारजवी सिरिर कारजवी सही होणगे सफले होणगे तो इस तरह नाल पगत जड़े हन ओव ओत पोत पूरी तरह नाल परमी शर्दे नाम विच रंगे होई रहें दे हन आठ पैर जन हर हर जपै हर का पगत प्रगत नहीं चपै परमी शर्दा सिम्रन कन्वाला हर वे ले ही परमी शर्दे नाम विच लीन देंदा प्योंके वाईगर दे नाम दा ऐसा रस है जिसनो एकवरी ए रस आउन लाग जानदा इस रास्तों फिर कदे मन हटदाई नहीं फिर हर वे ले ए रस अमरत रस पेंड लई मन लोच दा रेंदा तो अठे पैर देन रात वाईगर दा पगत जड़ा है और परमी शर्दी पगत दी विच लीन देंदा हिर दे करके हर वे ले वाईगर दा नाम सिम्रन करदा है कि यह पगताँ संताम आम पुर्खां दे जीवन विचों कही तरह दे बिरताँ आई हन कि उनन दे रूम रूम विचों वाईगरू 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 दी तूनी को इंदी सी तो ए आवस्था प्रापत हो जेंदी है जो तूम मन करके मनुक सिम्रन करता है तो फिर जड़ा वाईगरू दा सिम्रन करने वाला है उनू होली होली सब नू पता लग जन्दा बए ए बन्दा पगत है संत है मापुरक है पामे ओ किसे अवस्ता विच रेंदा प्याह होए पामे किसे जाददा होए ओ सारे पासे परगट हो जन्दा हर का परगट परगट नहीं छपाए जिड़े शबदा असी पहला होला दिता है के सुल्तान जड़ा है पगत नाम देव जी दा कुछ भी विगाड़ नहीं सकया ते सुल्तान दा नाम कोई जान दा ही नहीं ते नाम देवनों उसी बड़े प्यार नाल सथकार नाल याद कर दें उननों दी बानी पढ़ दें तो शबद दे विच अगे जाके ऐसीयां पंक्तियां आयां नामे की कीरत रही संसार पगज जना ले उद्रे अपार के नाम देव दीव डेई संसार विच काईम रही ओ अपनी पगटी द्वारा होड़ आपने संसार विच अगरतों पार हो गया तो इस तरह नाल प्रभुदी पगटी करनवाले प्रभुदा सिम्न करनवाले वाई गुरुदे नाम दे रंग विच रंगे होए ओ छुप दे नहीं हन उनना दा पता लग जन दा चॉँकि अननों दे जीवन विच एक महका होंदी है एक खुश्बा होंदी है एक अननों दे प्रभा मंडलतों एक परकाश निकल दा है जड़ा भी उना कौल बैठ़धा है उसनू उनन दी प्रापती होंदी है सुखा दी उन पूती होंदी है ते उन्हों पता लग जन्दा भी ए बंदा सही है जड़ा विजी गया सुआंदा सु इस तरह नाल सारे यांदा पला लोचिदा है वाई गुरुदा पगट ते सब नो शांती ते सुख परदान करदा है हार की पगट मुकत बहु करे नान की जन संके ते तरे तो वाई गुरुदे नाम सिमरन दे भी जतनी शक्ती है के जड़ा भी नाम सिमरन करेगा उसे दा पार उतारा होएगा के यांदी मुक्ति कार देंदा वाई गुरुदा सिमरन और वाई गुरुदे सिमरन दोरा वाईगु दे नामी दोरा होर वी केया दा पार उता रहा हुंदा राजा जनक दी कथा आंदी है पाईगु दाश जी ने पागतां दी वार जी कथा लिखी है पगत वड़ा राजा जनक है गुरमुख माया वी चुदा सी देव लोक नू चलेया गन गन धर्ब सबा सुख वासी के जनक राजा जो है और अबदा वड़ा पगत है ते ओ अखी जदों उदी जीवन लीला पूरी हो गई उसनू लेंड लेई वाई गुरू वल्लों उदे दुट आये तो उन्हों विमान लायके उजान लगे जदोंदा वह मान जमा दी पूरी गुनों लंगया नरकांदी पूरीग लंगया तो उन्नू वाज़ा आई आया नरकांदी aan उते जीवन दुखी सदावा देते हैं जा रही हैं सी नो बड़े दुखी सी पुकारां कर रहे सी जम पुर गया पुकार सुन विल लावन जी नर्क निवा सी कि कहने लगा मेरा ये विमान जम पुरी विच लाजाओ उत्थे देखे आभी कितने जीव माड़े करम करने वाले जड़े नर्कां विच गे हैं उत्थे विरलाब कर रहे हैं उत्थे हाल पारे हैं पही होई है तरमराई नो आख्यों सब ना दी कर बंद खला सी उकेन लगा तरमराज नो भई नो छटदे विचारे नो क्यों धुकी दे रहे हैं पर तरमराज भी हाथ जोड़के बेंती करन लगा करे बेंती तरमलाई हो सेवक ठाको रबना सी के राजा मेरा कोई वस नहीं मैं तो उस मालक दा नो कर हां उत्थे हुकम भी चीस सारा कुछ हो रहे है तो राजा पुछन लगा इना दी किस तरह मुक्ती भी हो सकती है तो तरमराज केंता हाँ हो सकती है गैने तर्यो एक नाम पापा नाल करे निर जासी जे तो अपना नाम सिम्रन जड़ा इना वास्ते गैने राख़त में तिना दा पाप जड़ा उकटे आ जा सकता तो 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 लेल है तो लेल है तो जो तोलन लगे पास संग पाफ पना पुजनी गुर्मक नाम अतुलन तुलासी के पास को जितना जड़ा नाम सिमरन उसने तराजूते रखे आ ते सारे दे सारे नरकाओं दे जड़े पाफ सी गे नरकाओं दे वासियां दे वो पूरे हो गे ते उस सारे दे सारे उत्वों नरकों छुटे जी जनत कटी गलों सिलक जम फासी उन नरकां वे जो सारे ही मुकत कर देते और पास गो जितना नाम सिमरन देता तो नाम सिमरन देता इतना परताफ है तो अखीर पाईसाब लिख देन मुकत जुकत नामें की दासी कि मुकती जड़ी हो नाम दी दासी है तो इस तरह परताप है प्रमेश जेशी मरणदा नामदा कि कितने ही जीव नान जन संकेते तरे कितने अधाई पार उतारा हूनदा कोई सीमा ये को हद दी नहीं जितरां उस वाय गुरुदियां बख्षां, हवा, अग, पानी ए सारियां नों पदार प्रापत हन तो सब नों मिल दी है गरीब अमीर नों बराबर दी इसे दरां वाय गुरुदा नाम भी सारियां लेई है कोई किसे वास्ते रुकावटा नहीं, पबंदिया नहीं और गुरुदा नानक दारतां वैसे भी सारियां लेकुला है गुर्बानी दाता पवित्तर अबदेश है खत्री ब्रामन सूद वैस उपदेश चौँवरना को सांजा गुर्मक नाम जपै उद्रै सो कल मैं कट-कट नानक मांजा ये जो गुर्बानी दा अबदेश है, नाम सिम्रन दा अबदेश है एप आमे किसे जादा कोई बंदा आवे, खत्री आजाए, ब्रामन आजाए, शुदर आवे, वैस आवे सारे हमास्ते सांजाए जड़ा भी गुरु दा अबदेश, गुरु दी सिख्याल है के नाम जपेगा, उदा पार उतारा होएगा, कल्यान होएगा कल जुग देश में विच्वी, उदा कल्यान होएगा, पार उतारा होएगा ऐसा गुरु नानक दादर है, के हर एक दा इत्थे सथकार है बड़ी दुनिया विचे कमाल दीगाल है के गुरु ग्रांट सा विचर जिते वड़े वड़े ब्राम ग्यानी ब्राम ना प्रणता दी बानी है पागद परमानां ते रामाना जी वर गे उते चमार दी बानी मी है पागद रवदास दी बानी मी है उते सारें दा सारें ली दर्वाजा खुला तो पूरे दे पूरे पाद दी विचार दा जल संखेप है, God gifted Naam is the wealth treasure and it is a powerful stronghold of the divine servants. they are completely intoxicated with the essence of Naam and are always in a state of meditation where the worldliness cannot disturb them in the company of such saints of God many more seekers swim across the ocean of worldliness. वाई गुरुजी का खालसा वाई गुरुजी की फद्रुब